बहुत्वा समान बिटो बहुत्वा समान दिल से दुआ दे रहे हैं कि अखलेश भाई हाँ आपने चाठ टॉपिक दिया है जिन्ना अरे आधा चुनाओ तो हम लोग इसी जिन्ना से ही खीच लेंगे मैं कसम से बता रहा हूं बीजेपी वाले भाई सब बड़े खोश है दिल से बीजेपी वाले आजकल अखलेश भाईया जिन्ना बाद कर रहे होंगे अखलेश भाईया जिन्ना बाद जिन्ना बाद जिन्ना बाद और वो जो हमारे केशो प्रसाद मौर्याजी है उप मुक मंतरी बिना काम के तो जब कभी आते हैं बीच में कुछ अपना बोल जाते हैं, ना दिवाली के टाइम है, फुल जड़ी छोड़ जाते हैं, तो उन्होंने बाईसाब फुल जड़ी छोड़ी, कहने लगा कि ये जो जिन्ना के जिकर कर रहे हैं, अखलेस जी, ये अखलेस यादो नहीं है, ये अ तो जिन्ना सहाद की मजार में पाकिस्तान गय थे उनके मजार में फूल चढाया था उन्हों ने . तो चारबूंद आंसू भी गिराए दोनों तरफ से मलाई खाते हैं इदर गांधी भी इद गोड़चे भी गांधी गोड़चे भी इन प्रेम बी ओर जिन्ना विरोध भी इधर free vaccine और गैस cylinder डीजल पेट्रोल से गुमा के 4 गुना पैसा भी आइटना वाला चित भी मेरी बट भी मेरी ये तेरा जिन्ना ये मेरा जिन्ना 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 ये चलना भाई साल मुझे समझ में यह आ रहा है मैंने इदर उदर ढोड़ने की कोशिस की अखले से आदो ने ऐसा कहा क्या है तब मुझे पता चला कि अखले से आदो ने एक भात कही कि जिन्ना, पटेल और नेहरूजी और एक आदे लोगों जो भी नाम लिया कि ये लोग विदेश में एक ही इंस्टिट्यूट से बैरिष्टर की पढ़ाई करके इदर फ्रीडम फाइटिंग में साथ में लोग लगे थे ऐसा कुछ बोला था उनोंने मैंने कहा जार इसमें इसी कुछ से नाराजगी वाली बात है फिर मुझे समझ में आया बात है उन्होंने इस्टिट्यूट पढ़ाई लिखाई बैरिष्टर ये सब बड़ी-बड़ी बाते की इससे तो भाई साब गुस्ता आये गही कि बांके सब मात करो इन लों के पढ़ाई लिखाई की बात मत करो जब यहाँ पर दसवी वाले बारवी वाले ये डिगरी वाले वो डिगरी वाले फर्जी डिगरी वाले लोग आराम से सब काम चला रहे हैं अपना देश का भी तो पढ़ाई लिखाई की बात क्यों कर रहे हैं तो मुझे लग रहा है जिन्ना के चक्क्र में लोग गुस्सा नहीं है पढ़ाई लिखाई जी बात करती है बास भाय साहब इसी चक्क्र में लोग गुस्सा हो गए वरना मतलब ऐसा च्या कह दिया क्योंकि वो जिन्ना साहिब के मजार पे जाकर के फोल चड़ाने से दो बूद आशू टपकाने से बड़ा कुछ होना चाहिए तब समझ में आता म 편द ऐसा तो नहीं चाहिए जिन्ना की जन्म जयन्ती यहां पर हिंदुस्तान में मना है च्छुटी होनी ओस दिन यह हम जिन्ना को आदर समादतें हैं ऐसा तो नहीं कहा या जिन्ना जी का इस्टेचू साड़े तीन हजार करोंगी लागस से चाइनीज इस्टेचू यह जिन्ना ना हो गैं बाई य congressब्स नोगों ने गंहा लिया ही यह जब वी चुनाओ आता है न ये कहीłu कोई जिन्ना बोल दे गंह समझ कर सक justamente ब्ली दरावार इदर से डाला यह पुदी न नीमों डाला जिन्ना को कर सब्सक्राई दुबलन निचोड वeles जिरू को ऑ politic तब ही तो खुश है कि भाई साब आदा चुनाओ तो हम लोगे जिन्ना जिन्ना में खीज देंगे और लगे रहते हैं कि कहीं से कुछ ऐसा महौल मिल जाए और वैसे भी भाई साभी लोग अच्छा है यह खले यादो साहब ने जो यह जिन्ना का टॉपिक दे दिया कम से का मि जिन्ना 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 चलना है अगरे जिन्ना ना होते है तो कहीं न कहीं लोग बेरोजगारी की बात करते हैं विकास की बात करते हैं महगाई की बात करते हैं जो ऑक्सीजन नहीं मिली और जो लोग इतने करोना में निपट गए गंगा में लाशे यह वो इनकी बात करत या और जिन्на को यह नहीं समझ में आता है, अगर जिन्णा के बारे में कोई कुछ बोल दे तो हिंदुस्तान में कौन है, जो जिन्ना के नाम पर यहां पर वोड दे देगा, इनकी अलावा, यह तो जिन्ना से भी क्या, गन्ना से बोड निकाल लेते हैं, सबसे बोड निकाल दो वाईजा लगे रहो यह तेरा जिन्ना यह मेरा जिन्ना जिन्ना जिन्ना